Hello everyone, let's continue with diversity of living organisms. हमारा चैप्टर चल रहा है डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स और uh, अब हम पहुंच चुके हैं Kingdom Plantae पे, ठीक है। और प्रीवियस uh, क्लास में मैंने आपको बाकी की किंगडम्स एक्सप्लेन कर ही दिए थे कि क्या फीचर्स होते हैं उनके बेसिक्स। और Plantae kingdom में हम जानते हैं इनके क्या मेन फीचर्स हैं इनके। ये तो देखो, they also are eukaryotes, है ना, multicellular, autotrophs, sedentary, they don't move, मतलब घूम फिर नहीं सकते हैं। तो ये कुछ इनके बेसिक फीचर्स हैं। और एक स्पेशल बॉडी डिज़ाइन है इनका, रूट, स्टेम और लीफ वाला, लेकिन हालांकि वो भी सब में नहीं होता है, बट इन जनरल मैं बता रही हूँ, है ना। तो ये Kingdom Plantae का uh, वो है, बेसिक फीचर्स है। और इनके डिवीजन जो की गई है ना बच्चों, वो किया गया है सबसे पहले तो आ, ये तो खैर सारे प्लांट्स का है, तो सारे प्लांट्स जो इस ग्रुप में आते हैं ना किंगडम में, उनका सबसे पहला कैटेगराइजेशन किया जाता है on the basis of body differentiation, कि भाई स्टेम, रूट्स या लीव्स जो है वो है भी कि नहीं, ठीक है। तो पहला बॉडी डिफरेंशिएशन है। दूसरा आ जाता है presence of vascular tissues, rather presence और एब्सेंस ऑफ वास्कुलर टिश्यू। एक ये कैटेगरी, प्रेजेंस और absence of vascular tissues, vascular tissues यानी कि जाइलम एंड फ्लोएम, ठीक है, ध्यान रखना, xylem water conduction and phloem जो है वो फूड का है, आपको ध्यान रहेगा। एंड थर्ड हो जाता है whether, uh, whether they produce seeds और फ्रूट्स, ठीक है। तो ये कुछ प्लांट के अंदर इन कैटेगरी के अकॉर्डिंग क्लासिफिकेशन होता है। ओके बच्चों, तो ये तो Kingdom Plantae है। आ, थोड़ा सा मैं आपको ये फ्लो चार्ट और समझाना चाह रही हूँ before we proceed with the overall plant kingdom. थोड़ा सा हम ये समझते हैं कि जो प्रो के ऑर्गेनिजम्स हैं उनको प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स में डिवाइड किया गया है, ठीक है। उसमें यूनिसेल्युलर होते हैं एंड the kingdom Monera, ये है आपकी बुक में है ये। उसके बाद यूकैरियोट्स में जो यूनिसेल्युलर होते हैं they are protista, ठीक है, एंड मल्टी सेल्युलर जो होते हैं वो है, उसमें फिर मल्टी सेल्युलर में विथ सेल वॉल में आ गया Able to perform photosynthesis तो प्लांटे, नॉट एबल तो फंगी आ गया, और विदाउट सेल वॉल जो है वो एनिमेलिया हो गया। ठीक है, तो ऐसे करके आपकी मेन डिवीजन यहाँ पर हो रखा है। तो किंगडम क्या क्या आ गए? किंगडम वन ये रहा, किंगडम दूसरा ये रहा, थर्ड किंगडम ये रहा, फोर्थ ये रहा, फिफ्थ ये रहा। यही पांच किंगडम है ना बच्चों। तो ऐसे ध्यान रखना कि unicellular prokaryote Monera, unicellular eukaryote Protista, multicellular में विथ सेल वॉल वाले दो आ गए हैं, fungi and Plantae. Fungi no photosynthesis, Plantae photosynthesis, और विदाउट सेल वॉल में एनिमेलिया। ऐसे करके पांचों किंगडम्स आ गए हैं। ये फ्लो चार्ट आपकी बुक में दे रखा है, तो अब इसी को कंटिन्यू करते हैं हम लोग और आगे देखते हैं। तो इसको तो अब मैं करती हूँ साइड और मैं प्लांट किंगडम आपको थोड़ा और समझाती हूँ, इसको रहने दो। ओके, तो अब ये आप डायग्राम देखो, ठीक है, दिस इज द डायग्राम, और मैं आपको जो समझा रही हूँ उसका सुनना। सी, Kingdom Plantae को दो ग्रुप्स में डिवाइड कर सकते हो, एक है क्रिप्टोगैमी और एक है फेनेरोगैमी। ठीक है, क्रिप्टोगैमी में आ जाते हैं, cryptogamy means they have hidden reproductive structures, और फेनेरोगैमी में रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स नॉट हिडन, आराम से दिखते हैं। तो इसमें तो तीन ग्रुप्स हैं, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा। टेरिडो, टेरिडोफाइटा। एंड इसमें आ जाते हैं दो, जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स। तो बच्चों ये, अ, मेन फाइव जो है वो डिवीजन आपको प्लांट में देखने मिलेगा, ठीक है। अ, जब मैंने आपको फाइलम और डिवीजन फाइलम बताया था ना, तो एक चीज़ मैं, अ, नहीं बताई थी उस समय, तो ध्यान रखना, अ, प्लांट में डिवीजन बोला जाता है फाइलम की जगह, ठीक है। तो जो फाइलम प्लांट में होता है ना, अ, एनिमल में होता है ना, तो प्लांट में वही चीज़ डिवीजन कहलाती है। तो प्लांट में, प्लांट में ये पांच, अ, डिवीजन होता है, ठीक है। Plant has these five divisions, Thallophyta, Bryophyta, Pteridophyta, Gymnosperms, Angiosperm. Okay बच्चों, और ये तीनों जो हैं ब्रायो, टेरिडो और थैलो, ये क्रिप्टोगैमी ग्रुप को बिलोंग करते हैं, यानी इनमें रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स हिडन होते हैं। वेराज फेनेरोगैमी वाला जो ग्रुप है, इनमें रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स यानी जो वो पार्ट्स जो रिप्रोडक्शन में इन्वॉल्व हैं वो पार्ट्स इनमें तो आराम से ओपनली ऊपर दिख रहा होता है, बट उनमें नहीं दिखते हैं। तो नहीं दिखने वाले तीन हैं अपने, थैलो, ब्रायो और टेरिडो। उसमें से ये जो ग्रुप यहाँ पे डिस्प्लेड है ये थैलोफाइटा का ग्रुप है, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ, this is, so this is Thallophyta, ठीक है। अब इनका हम फीचर देख लेते हैं one by one. So they are Thallophyta. तो थैलोफाइटा का सबसे मेन जो फीचर होता है बच्चों वो होता है थैलस बॉडी, ठीक है। अ, थैलोफाइटा, मैं यहाँ कलर चेंज करके लिख रही हूँ। I am taking the Thallophyta group here और उसके फीचर देख लेते हैं। सबसे पहले thallus body means no differentiation of body parts, that is roots, stem और लीव्स, इनका डिफरेंशिएशन नहीं होता है, ठीक है। No vascular tissue present, no vascular tissue present, और mostly they are aquatic in habitat. Habitat क्या है?
<coughs> अक्वेटिक और टेरेस्ट्रियल दोनों हो सकते हैं। तो इसमें बेसिकली आते हैं बच्चों ये एल्गी वाला ग्रुप, ठीक है। अब एल्गी वाला ग्रुप, ये काई वाई वाला जो ग्रुप है तो जनरली अक्वेटिक में आते हैं। So they all come under aquatic, मतलब अक्वेटिक हैबिटेट प्रिडोमिनेंटली आपको मिलेगा। टेरेस्ट्रियल भी होते हैं कुछ एल्गी वगैरह, ठीक है, लेकिन, अ, प्रिडोमिनेंटली अक्वेटिक, मतलब सबसे ज़्यादा मेनली अक्वेटिक ही होते हैं जहाँ पानी ज़्यादा हो, क्योंकि काई वाला ग्रुप है। लेकिन काई वाले ग्रुप पानी ज़्यादा हो लेकिन उस पर भी आते हैं, टेरेस्ट्रियल लैंड पे हो जाते हैं, इसलिए मैंने टेरेस्ट्रियल लिखा है, बट टेरेस्ट्रियल बहुत कम। तो ये जो भी यूलोथ्रिक्स है, क्लैडोफोरा है, उल्वा है, स्पाइरोगायरा, कारा, ये सब लोग फोटोसिंथेटिक हैं, इसीलिए प्लांट्स में है। मतलब आपको अगर पूछा जाए कि why are they present in plant kingdom, तो they are present in plant kingdom क्यों? क्योंकि ये जो मैंने अभी आपको फीचर्स पढ़ाए थे प्लांट किंगडम के, ये वाले, इसमें एक और ऐड कर सकते हो, सेल वॉल प्रेजेंट होता है। तो ये सारे जो फीचर्स हैं ये सब है, मतलब सेल वॉल है, ऑटोट्रॉफिक होते हैं, यूकैरियोटिक, मल्टी सेल्यूलर, ये सारी फीचर्स प्रेजेंट हैं उनमें, ठीक है। तो that's why they are plant kingdom. और प्लांट किंगडम के कौन से डिवीजन में आते हैं? तो थैलोफाइटा। क्यों थैलोफाइटा? तो प्लांट किंगडम वाली बेसिक फीचर्स तो है, but they don't have proper body parts. इसमें से रूट, स्टेम और लीफ नहीं है। ये वाला जो लीफ जैसा दिख रहा है आपको, इ-, इसको हम फ्रॉन्ड कहते हैं। They are not the proper leaves. तो ये सब जो है ये लीव्स नहीं होते, ठीक है। तो इसीलिए इसमें देख रहे हो आप पायरेनॉइड बॉडी, ये कैसा है, माइक्रोस्कोपिक होता है, स्पाइरोगायरा तो दिखता भी नहीं है। इन सब में कोई भी रूट स्टेम लीफ नहीं होता है, इस वजह से इनको थैलस बॉडी बोला जाता है। तो जहाँ रूट स्टेम लीफ नहीं वहाँ थैलस बॉडी। तो since they have thallus body, that is why they belong to group Thallophyta. तो ये इनके सबके एग्जाम्पल्स हैं, ये आपको नोट करना है। Fine, so let's move to the next group now. ये आ गए हैं हम ब्रायोफाइटा, ठीक है। सो नेक्स्ट आ गए हम डिवीजन ब्रायोफाइटा। इसके मेन फीचर्स हैं, they are the amphibians of plant kingdom. अब एम्फीबियंस से क्या मतलब है? Present on both land and water. तो ये जो ग्रुप है ब्रायोफाइटा, ये plant animal, uh, sorry land and, uh, water दोनों जगह प्रेजेंट होंगे, ठीक है। इसमें भी थैलस बॉडी होता है, They also have thallus body. Thallus body का अगेन मतलब ये आगे आपको दिख रहा है कहीं से भी रूट, स्टेम और लीफ प्रॉपर। यहाँ डायग्राम इसको देखो, ये रिक्सिया को देखो, रिक्सिया में कहीं से भी दिख रहा है आपको रूट, स्टेम, लीफ? बिल्कुल नहीं होता है, ठीक है। और नो वास्कुलर टिश्यूज, या आप डाल सकते हो no vascular tissues for conduction of food and water. तो ये भी बहुत बेसिक, अ, प्लांट किंगडम है, बहुत ज़्यादा बेसिक, अ, ग्रुप है, जिसमें आप ये रिक्सिया को देख रहे हैं, ये बिल्कुल वो, अ, कारपेट जैसे फॉर्म हो जाते हैं पत्थरों पे, जहाँ पे गीलापन ज़्यादा रहता है ना, उन एरियाज़ में पाए जाते हैं, ठीक है। सो मोस्टली, अ, गीले एरियाज़ में पाए जाते हैं। And this is the most primitive land plant. इसमें एक और ऐड, ऐड कर सकते हो, मोस्ट प्रिमिटिव, बहुत पुराने होते हैं ये, पानी में तो है ही हैं, but most primitive land plant होते हैं, ठीक है। और इनमें, अ, root like, stem like, leaf like structures होते हैं। रूट स्टेम लीफ तो नहीं होता, but root like, stem like और लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट। ओके, तो रूट लाइक, अब रूट लाइक स्ट्रक्चर को तो राइजॉइड्स कहा जाता है, आर एच आई राइजॉइड्स। स्टेम जो है वो मोस्टली स्टॉक कहा जाता है, लीफ को हम फ्रॉन्ड बोलते हैं, इस तरह के, या स्टॉक्स टाइप भी बोलते हैं। तो ये स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं, they don't have a proper root, stem और लीफ। तो ये फ्यूनेरिया, मार्केंशिया, रिक्सिया, ये है इनके एग्जाम्पल्स। ओके, नेक्स्ट डिवीजन लेते हैं हम। नेक्स्ट डिवीजन आ गए टेरिडोफाइटा। यहाँ से बस ये है कि टेरिडोफाइट से थोड़ा ये लोग अपग्रेड होते हैं। डिवीजन टेरिडोफाइटा, यहाँ से अपग्रेडेशन होता है, लाइक, uh, डिफ्रेंसिएशन of root, stem and leaves, ठीक है। वास्कुलर टिश्यू भी यहाँ से प्रेजेंट होता है, vascular tissues present. Uh, they are मतलब ब्रायो और थैलो, ये अक्वेटिक है मोस्टली। हालाँकि एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम है हमारे ब्रायोफाइटा, बट मोस्टली उनका अक्वेटिक हैबिटेट होता है। लेकिन टेरिडोफाइट्स ऑनवर्ड जो है तो यहाँ से मोस्टली आपको ये लैंड प्लांट्स देखने मिल जाएगा, बट रिप्रोडक्शन के लिए इनको भी पानी की रिक्वायरमेंट होती है। ओके, अच्छा, इनका रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स जो हैं अ, वो इनके भी हिडन होते हैं, क्योंकि मैंने बताया ना क्रिप्टोगैमी का, ये तीनों क्रिप्टोगैमी ग्रुप के हैं। टिल टेरिडोफाइटा क्रिप्टोगैम्स होते हैं क्योंकि रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स हिडन होते हैं। तो इनका जो रिप्रोडक्टिव चीज़ जो निकलती है ना, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स इनके स्पोर्स कहलाते हैं। ये उसके लिए भी अप्लाई होगा, थैलो और उसके ब्रायोफाइट्स, उनमें भी स्पोर्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। So, uh, reproductive structures via spores they reproduce, okay. और क्रिप्टोगैम्स होते हैं, रिप-, uh, रिप्रोडक्टिव स्पोर्स प्रेजेंट होते हैं, ना ही कोई सीड्स, ना ही कोई फ्लावर, ना ही कोई फ्रूट, ये सब कुछ नहीं होता इनमें। तो बहुत ही बेसिक, uh, वो है प्लांट्स होते हैं। जैसे मार्सिलिया देख लो, शक्ल से ही कैसे लग रहे हैं। फर्न, फर्न तो देखा होगा आपने, जो इस तरीके की फर्न्स होते हैं ना, ये तो देखे ही होंगे आपने, ये वाले इस तरह के प्लांट, ये है अवेलेबल है, ये दिखते हैं। तो ये सब, अ, टेरिडोफाइट्स में आ जाते हैं। ओके, तो दीज आर क्रिप्टोगैम्स। अब हम हायर ग्रुप को, अ, चलते हैं। हायर ग्रुप में आ जाते हैं हमारे जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। उनमें क्या होता है, एक तो reproductive structures very very conspicuous, conspicuous यानी कि इजीली दिख जाते हैं अ, उस पे प्लांट के ऊपर, ठीक है। और सीड्स, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स इजीली दिख भी रहे हैं, और उनका जो रिप्रोडक्शन के बाद का जो रिजल्ट होता है वो सीड्स होते हैं। जिम्नो में सीड्स होता है, एंजियोस्पर्म में सीड्स फ्रूट्स दोनों बनते हैं। तो अब वो उस ग्रुप को, मतलब हायर ग्रुप को अब हम चलते हैं, ठीक है। ये थोड़े से लोअर ग्रुप है तो इनका काम ख़त्म, अब थोड़ा सा हायर ग्रुप में चलते हैं। तो चलते हैं। इनमें एक और चीज़ याद रखना, रिप्रोडक्टिव स्पोर्स जो बनाते हैं ना, वो फाइनली नेकेड एम्ब्रियोज बनाते हैं। ये तीनों के लिए एप्लीकेबल है, तीनों क्रिप्टोगैम्स के लिए एप्लीकेबल है। एक ये पॉइंट भी ऐड कर सकते हो, नेकेड एम्ब्रियोज, क्योंकि reproductive spores open, openly spore burst होते हैं, फिर नए प्लांट्स बनते हैं, तो नेकेड स्पोर्स से नेकेड एम्ब्रियोज बनते हैं। ये इनका हो गया। अब हायर ग्रुप में चलते हैं, जिम्नोस्पर्म्स।
तो इसका डिवीजन जिम्नोस्पर्मे बोलते हैं। तो जिम्नो का मतलब तो होता है नेकेड और स्पर्मा मतलब सीड्स। अब ये हायर ग्रुप पे आ गए हैं, ठीक है। यहाँ से तो proper root stem leaf proper देखने मिलेगा, वास्कुलर टिश्यूज प्रॉपरली प्रेजेंट होते हैं, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स कंस्पिक्यूअस हैं, तो उनमें आ, क्या बोलते हैं, जो सीड्स, रिप्रोडक्शन का जो रिजल्ट होता है वो होते हैं सीड्स और फ्रूट्स। तो जिम्नोस्पर्म में, जिम्नोस्पर्म की कैटेगराइजेशन ही नेकेड सीड्स की वजह से होता है, ठीक है। जिम्नोस्पर्म का मतलब ही नेकेड सीड्स होते हैं, ठीक है। तो उनमें भी सेम जिम्नोस्पर्म जैसे कि ये जो है स्ट्रक्चर, दिस स्ट्रक्चर इज, आप देख सकते हो पाइनस और साइकस का है, ओके। और नेकेड इसका मतलब ही मैंने कहा ना कि नेकेड सीड्स होते हैं, तो ठंडे एरियाज में ज़्यादा पाए जाते हैं बच्चों ये, ओके। तो नेकेड सीड्स इनका मेन फीचर तो ये हो गया, एवरग्रीन ट्रीज होते हैं, ठीक है, एवरग्रीन ट्रीज होते हैं, ठंडे एरियाज में, कोल्डर एरियाज में ज़्यादा पाए जाते हैं मोस्टली, ऐसा नहीं है मोस्टली लिख रही हूँ मैं। तो ये इसके कुछ फीचर्स हैं। तो जिम्नोस्पर्म आते और बाकी जो फीचर्स हैं जैसे रूट स्टेम लीफ वैसे ही दिख रहे हैं, मतलब body properly differentiated, reproductive structures conspicuous, reproduction का रिजल्ट सीड्स होते हैं and seeds are also naked. तो ये कुछ फीचर्स आप जिम्नोस्पर्म के लिख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं एंजियोस्पर्म्स। अब ये सुंदर सुंदर से फ्लावर्स हैं, तो वी टेक डिवीजन एंजियोस्पर्मे, ये आते हैं, they are the flowering plants. जितने भी फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं वो होते हैं फ्रूट्स एंड सीड्स प्रोड्यूस करते हैं। सीड्स हैव सीड लीव्स और कॉटिलेडन्स, ठीक है। सीड्स में सीड लीव्स या कॉटिलेडन्स होते हैं जो कि फूड स्टोर करते हैं और नरिशिंग एम्ब्रियो, एम्ब्रियो को नरिश करते हैं ये कॉटिलेडन्स। तो बेस्ड ऑन कॉटिलेडन्स दो तरह के प्लांट्स होते हैं एंजियोस्पर्म में, वन इज मोनोकॉट्स और दूसरा डाइकॉट्स। मोनोकॉट में सिंगल कॉटिलेडन होता है सिंगल कॉटिलेडन, चना देखा है? चने को जब ओपन करते हो तो दो कॉटिलेडन्स हैं वो, और बीच में वो एम्ब्रियो होता है, तो दैट इज इनमें टू कॉटिलेडन्स, ठीक है। तो ये है। सो फ्लावरिंग प्लांट्स हैं, फ्रूट्स एंड सीड्स इनके रिजल्ट, रिप्रोडक्टिव, रिजल्ट्स हैं। And, uh, seeds have seed leaves, cotyledons. Cotyledons के बेसिस पे कितने कॉटिलेडन हैं उसके हिसाब से they are classified as monocots and dicots. Monocots में सिंगल कॉटिलेडन होते हैं और, uh, डाइकॉट्स में दो कॉटिलेडन होते हैं। डा-, uh, ये जो कॉटिलेडन्स होते हैं they are, uh, they store food, they store food और नरिश द एम्ब्रियो। एम्ब्रियो जो होता है ना सीड के अंदर, उसको ये कॉटिलेडन्स नरिश करते हैं। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो दो ग्रुप में इनको डिवाइड किया गया है और दैट्स द सीन। अब यहाँ देखो ये जो स्ट्रक्चर है ये एक मोनोकॉट का, मोनोकॉट में आप देखना लंबे लंबे लीव्स होते हैं और दोनों तरफ सेम लीव्स दिखेंगे। डाइकॉट के लीव्स उठाओगे ना तो ऊपर का थोड़ा शाइनी होता है वैक्सी क्यूटिकल की वजह से, नीचे में थोड़ा हल्का लाइट होता है, मतलब रफ सा होता है। इतना ऊपर और नीचे के दोनों सरफेस ऑफ लीव्स जो होते हैं ना वो डिफरेंट होते हैं, वो डाइकॉट होते हैं। और मोनोकॉट में आपको सेम दिखेगा स्टार्टिंग, और पैरेलल वेनेशन होता है। और, मतलब ऐसे जैसे डाइकॉट की लीव्स यूँ होती हैं तो उनमें रेटिकुलेट ऐसा वेनेशन जाता है, बट मोनोकॉट के लीव्स ऐसे लंबे होते हैं और ऐसे लंबा वेनेशन जाता है यूँ, तो ये ऐसे पता लग जाता है मोनोकॉट और डाइकॉट। तो ये था कुल मिला के प्लांट किंगडम, जिसमें मेन फाइव डिविजन्स हैं। आसान है याद करना। थैलो द वेरी बेसिक, जहाँ ना रूट स्टेम लीव्स कुछ नहीं, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर कुछ नहीं, हाँ रिप्रोडक्टिव स्पोर्स ज़रूर बनते हैं। तो ये एल्गी का ग्रुप है जिसमें, अ, जो एग्जाम्पल्स हैं कारा, स्पाइरोगायरा, ये सब आ जाएंगे। Bryophyta, amphibians of plant kingdom, ये इसका मेन फीचर है क्योंकि ये अक्वेटिक और टेरेस्ट्रियल दोनों हो सकते हैं। और थोड़ा और अपग्रेड करो क्योंकि इनमें bra-, till bryo no differentiation body का, नो वास्कुलर टिश्यू, लेकिन टेरिडो आते ही ये सब चीज़ें आ जाती हैं, बट स्टिल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स अभी भी इनकंस्पिक्यूअस होने की वजह से इनको क्रिप्टोगैमी में रखा है। और फेनेरोगैमी में अपने जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म नेकेड सीड, एंजियोस्पर्म फ्लावरिंग प्लांट्स हो गए, और फ्लावरिंग प्लांट्स के ये दो टाइप्स आ गए, सिंगल एंड, uh, टू कॉटिलेडन वाले। तो ये क्लासिफिकेशन याद रखना है। ओके, अब थोड़ा सा एनिमल किंगडम पे मैं लेके जा रही हूँ आपको। Will study about the animal kingdom.
एनिमल किंगडम में बच्चों हम आ, सबसे पहले तो देखेंगे लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या है, क्लासिफाई करने से पहले कि what is the level of organisation, यानी कि क्या है, सेल्स हैं कि टिश्यू लेवल है, है ना, कि ऑर्गन लेवल है कि ऑर्गन सिस्टम लेवल है। तो देखेंगे कि बॉडी में है क्या, क्या सिर्फ सेल्स है या फिर सेल इकट्ठे हो गए टिश्यू बने हैं। हम डायरेक्टली मतलब क्लासिफाई उस पर नहीं जा रहे हैं, हम ये देखेंगे पहले इस कैटेगरी में कि एनिमल किंगडम को क्लासिफाई बेसिक क्लासिफिकेशन किस बेसिस पे किया जा सकता है। तो पहले लेवल देखेंगे कि सेल्स प्रेजेंट है सिर्फ या फिर टिश्यू सेल्स टिश्यूज़ में ऑर्गेनाइज्ड हैं, या फिर टिश्यूज़ जो हैं वो ऑर्गन लेवल में पहुंच चुके हैं या ऑर्गन सिस्टम लेवल, ऐसे करके, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद में दूसरा हम देखेंगे सिमेट्री। सिमेट्री में हम दो सिमेट्री पढ़ते हैं, एक होता है रेडियल सिमेट्री और एक होता है बाइलेटरल सिमेट्री। रेडियल सिमेट्री में ये होता है कि किसी भी एंगल से ऑर्गेनिज्म को कट लगाओ, दो इक्वल हाफ में ही बटेंगे, किसी भी तरफ तरफ से काट लो। और बाइलेटरल हमारा हो गया सिर्फ वन प्लेन में यूं काटोगे तभी दो हाफ्स में बटेंगे, यूं काटोगे तो दो हाफ्स इक्वल थोड़े होगा। तो रेडियल में किधर से भी काटो टू इक्वल हाफ्स, बाइलेटरल में आ, सिर्फ वन सिंगल लॉन्गिट्यूडनल प्लेन में काटोगे तभी दो इक्वल हाफ्स में बॉडी डिवाइड हो सकता है, अदरवाइज नहीं हो सकता है। इसका मैं अभी डायग्राम भी दिखाती हूँ आपको। तीसरा कैटेगरी है सिलोम। सिलोम यानी कि बॉडी कैविटी। बॉडी कैविटी कैसी है, ठीक है, तो कई ऑर्गेनिज्म में बॉडी कैविटी होता ही नहीं है, जो लोअर ग्रुप में होंगे ना उनमें बॉडी कैविटी होता ही नहीं। जैसे हमारा है, हमारे प्रॉपर बॉडी के अंदर कैविटी है ना जहाँ ऑर्गन्स को प्लेस किया गया है, ठीक है। तो हायर ऑर्गेनिजम्स में प्रॉपर बॉडी कैविटी होती है, लोअर वालों में बॉडी कैविटी नहीं होती है। तो वो बॉडी कैविटी के बेसिस पे भी ऑर्गेनिजम्स एनिमल्स को क्लासिफाई किया गया है कि किस तरह का बॉडी कैविटी पाया जाता है। एक है अगर सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट हुआ, अगर हायर ऑर्गेनिज्म में सर्कुलेटरी सिस्टम अगर प्रेजेंट हुआ तो ओपन है या क्लोज्ड है। क्लोज्ड का मतलब विथ ब्लड वेसल्स यानी कि ब्लड ब्लड वेसल्स में होते हैं, और ओपन हुआ तो नो ब्लड वेसल्स, यानी कि आर्टरीज, वीन्स, कैपिलरीज नहीं होते हैं। तो ब्लड जो है वो ओपनली खुले स्विमिंग पूल के जैसा, और ऑर्गन सारे उसमें ऐसे हिल रहे हैं, बा-, यू नो बाथिंग चल रही है जैसे स्विमिंग पूल में होता है। तो ऐसे कुछ बेसिक्स हमें याद करने पड़ेंगे, ठीक है। डाइजेस्टिव सिस्टम भी होता है, कंप्लीट, इनकम्प्लीट, तो ये है। अब जैसे ये देखो, ये मैंने सिमेट्री, अ, आपको यहाँ समझाने की कोशिश करी है। इसमें देखो, this is a radial symmetry, this is a radial symmetry, जहाँ पर ये एक ऑर्गेनिज्म है, इसको देखो यूँ काटे तो भी दो इक्वल हाफ में कट जाएगा, यूँ काटा तो भी दो इक्वल हाफ में, यूँ काटा तो भी दो इक्वल हाफ में, तो ये रेडियल सिमेट्री है। लेकिन बायलेटरल में सिर्फ यूँ काटोगे तभी दो इक्वल हाफ में है, किसी भी दूसरे प्लेन से काटने की कोशिश करोगे तो दो इक्वल हाफ में नहीं बटेगा। So radial symmetry and bilateral symmetry, तो इस बेसिस पे हम एनिमल्स को क्लासिफाई करेंगे। और ये है सिलोम वाला। हमारी बॉडी जो है पूरा वो इन लेयर्स से बनी होती हैं बच्चों, मतलब तीन लेयर्स होती हैं। पहला लेयर होता है, सबसे बाहर का लेयर कहलाता है एक्टोडर्म, ठीक है। बीच वाला जो लेयर होता है वो कहलाता है मीजोडर्म, और सबसे अंदर ये वाला ये लेयर होता है, ये होता है एंडोडर्म। पहली बात तो कईयों में सिर्फ दो ही लेयर प्रेजेंट होते हैं, एक्टोडर्म और एंडोडर्म, मीजोडर्म होता ही नहीं है। तो वो मैं यहाँ लिख देती हूँ आपको, यहाँ लिख देती हूँ। Uh, if only two layers are present, अगर सिर्फ दो लेयर प्रेजेंट है, that is ectoderm and endoderm, तो इनको कहा जाता है डिप्लोब्लास्टिक। और ये लेयर्स कौन से हैं? ये लेयर्स को हम जर्म लेयर्स, जब एम्ब्रियो बन रहा होता है ना बच्चों, तो सेल्स का ग्रुप होता है उस समय, तो, तो वो सेल्स के ग्रुप कितने लेयर बना के ऑर्गेनिज्म को डेवलप करते हैं, ये उस बेसिस पे मैं बता रही हूँ। तो जैसे कि लोअर ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म में दो ही जर्म लेयर अगर हैं, एक्टोडर्म और एंडोडर्म, तो, तो वो डिप्लोब्लास्टिक हो गए। और if three germ layers are present, यानी कि मैं शॉर्ट लिख रही हूँ एक्टो, एंडो और दोनों के बीच में मीजो, तब इनको हम कहते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक। तो समझ जाना, लोअर ग्रुप में तो सिर्फ और सिर्फ डिप्लोब्लास्टिक होते हैं और हायर ग्रुप ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। और जो ट्रिप्लो होते हैं उनमें फिर आपको ये सिलोम वाला कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा कि जैसे कि ये एक्टोडर्म है, ये मीजोडर्म है और एंडोडर्म, और उनके बीच में ये खाली जगह। तो जब ये ऑर्गेनिज्म बनेगा ना तो यही ह्यूमन बनेगा फॉर एग्जाम्पल, तो ये खाली जगह वो है जहाँ पर सारे ऑर्गन्स प्लेस होंगे। तो कुछ ऑर्गेनिज्म स्यूडोसिलोमेट होते हैं, स्यूडो यानी कि फॉल्स और फॉल्स बॉडी कैविटी। तो आप फॉल्स बॉडी कैविटी इसलिए देख रहे हो, ये पाउचेज में प्रेजेंट है, मतलब ये एक्टोडर्म है और ये एंडोडर्म है, लेकिन मीजोडर्म ऐसे टुकड़ों में प्रेजेंट है, तो ऐसे में फॉल्स सिलोम हो गया। और इनको देखो, ये तो सिलोम है ही नहीं, तीनों लेयर हैं लेकिन कोई गैप ही नहीं है बीच में। तो दिस इज, इस गैप को मत कंसिडर करना, इसकी बात नहीं हो रही यहाँ पे, ठीक है। इन लेयर्स के बीच में गैप होनी चाहिए, तो वो गैप नहीं है तो सिलोम नहीं है, तो ए सिलोमेट, ए का मतलब यहाँ पर एब्सेंस हुआ। तो हम इन बेसिस पे क्लासिफाई करेंगे ऑर्गेनिजम्स को। एक तो डिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लोब्लास्टिक, यानी कि जब ऑर्गेनिज्म फर्टिलाइज होके जाइगोट बन के अब जब फर्दर डेवलप करेगा तो कितने लेयर बना के करता है। अगर दो ही लेयर आते हैं एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में तो वो डिप्लोब्लास्टिक है, और अगर तीन लेयर आ गए तो ट्रिप्लोब्लास्टिक, और अगर ट्रिप्लोब्लास्टिक है तो उसके बाद में सिलोम का केस आ जाता है कि बॉडी कैविटी है या नहीं है। ठीक है बच्चों, तो ये कुछ कैटेगरीज हम देखेंगे एनिमल किंगडम की क्लासिफिकेशन में कि लेवल क्या है, सिमेट्री क्या है, सिलोम कैसा है, बॉडी कैविटी है नहीं है, सर्कुलेटरी सिस्टम हो सकता है, और यहाँ पर हम देख सकते हैं, अम, जर्म लेयर्स, जो मैंने अभी बताया कि एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में कितने जर्म लेयर्स बन रहे हैं, दो या तीन। तो इन बेसिक्स पे हम एनिमल किंगडम को क्लासीफाई करेंगे, लेकिन उसके लिए आपको इंतज़ार करना पड़ेगा नेक्स्ट लेक्चर का, क्योंकि animal kingdom I will start in the next lecture. तब तक के लिए take care and good bye.